गुद आप्टरनून क्लास, गुद आप्टरनून क्लास, सिट डाउं, आप लोगों ने संख्याएं पड़ी, संख्या एक से लेके नौ तक छोटी संख्याएं होती है, ठीके, और उसके बाद संख्या बढ़ती जाती है, मालूम है आपको? यह संख्याएं तो कुछ संख्या छोटी होती है, उन में से और कुछ बड़ी होती हैं संख्याएं, ठीके, तीन बच्चे आईए, एक बड़ा बच्चा कोई आईए, यह बताईए, यह कैसी है? सबसे छोटी है, ठीके? और यह दोनों एक जैसी हैं कि छोटी बड़ी हैं? एक जैसी है? बराबर है ना? और यह सबसे बड़ी है, ठीके? तो यह छोटी संख्या हो गई, यह दोनों बराबर की संख्या हो गई, और यह बड़ी संख्या हो गई, हमने इसका नाम संख्या रख दिया है, ठीके? numbers जिसको हम English में कहते हैं numbers number one two and three ठीक है तीनों का number one two three एक दो तीन तीनों के number रख दिये हैं अब इसमें से हम पता करेंगे कि कौन सी बड़ी संख्या है कौन सी छोटी संख्या और उनका चिन कैसे लगेगा यह हम आपको बताने जा रहे हैं ठीक है जाइए इसके चिन हम किसको कहते हैं चिन किसी निशान को बोलते हैं तो छोटी बड़ी संख्या आपको बोलते हैं तो छोटी बड़ी संख्या हैं तथा उसके चिन जो उसका निशान है जब यह निशान यह चिन कोई भी बड़ी संख्या होगी उसकी तरफ इसका इस चिन का मुम खुलता है अगर संख्या बड़ी है अगर इधर तीस है और इधर दस है तो इस संख्या का चिन इस तरफ खुलेगा क्यों? क्योंकि यह बड़ी संख्या है अगर यह तीस इधर आ जाएगा और यह दस इधर आ जाएगा तो इस संख्या का इस चिन का मुम इस तरफ खुलेगा क्योंकि अब वो संख्या इस सरफ आ गई है तो चिन का मुम उस तरफ खुलेगा अगर यहां पे भी दो है और यहां पर भी दो है तो हम इस कौन कम हैं कौन जादा हैं दोनों बराबर हैं तो उस बराबर को हम यह वाला चिन दे देते हैं ये एक ये और ये बराबर का चिन्य तो जिस तरफ संख्या बड़ी होती है उस तरफ हम चेन का मूँ खोलते हैं ठीक है चलिए आईए दो लोग आईए इसमें से हम लोग आईए जल्दी आईए नमबर उठाईए इसमें से कोई एक गिंती उठाईए ये कौन सा नमबर है उपर करिए कौन सा नमबर है पचपन और ये वाला कौन सा नमबर है बारा तो इसमें से कौन सी संख्या बड़ी है हम इसको चिन्न के द्वारा लगाएंगे ठीक है चलिए इसमें लगाएंगे कौन सा चिन्न हम लगाएंगे कौन सी संख्या बड़ी हुई तो उस चिन्न का मुझ किधर खुला पच्पन कि तरफ खुला पच्पन की तरफ जाईए ये कौन सा नंबर है कौन सी संख्या है ये और वो कौन सी संख्या है तीस तो इसमें कौन सा निशान हम लगाएंगे किधर मुझ कुला संख्या नंबर तीस की तरफ ठीक है संख्या तीस की तरफ उस सिन्न का मुझ कुला ठीक चलिए आईए जल्दी आईए दो नंबर उठाईए कौन सी संख्या है ये कौन सी संख्या है और वो कौन सी संख्या है तीन चालिस बड़ा है या तीन चालिस बड़ा है तो इसको कैसे पता करेंगे हम चालिस की तरफ इस चिन का मुझ खुलेगा ठीक है चलिए पहले ये बताईए ये कौन सी संख्या है बासट और वो कौन सी संख्या है बासट क्या उस बासट से बड़ा है चोटा है तो क्या है सबको सबको करने देंगे ठीक है बासट बासट के बराबर है तो बराबर के लिए हमने कौन सा चिन इस्तमाल किया ये वाला बराबर का ठीक है चलिए आईए नेक्स्ट ये कौन सा है संख्या कौन सी है ये कौन सी है पैतालिस और वो वाली कौन सी संख्या है इक्यावन कौन सी है इक्यावन इसके लिए कौन चेहने लगाएगा कौन सी संख्या बड़ी है कौन सी इसमें सी संख्या बड़ी है इक्यावन ठीक कौन सी संख्या बड़ी हुई इक्यावन ये पैतालिस नहीं बड़ा है क्यों इसमें कितनी दहाई है पैतालिस में कितनी दहाई है दहाई कितनी है इसमें पांच दहाई हैं पैतालिस में दहाई चार दहाई है और एकाई कितनी है पांच और एक्यावन में कितनी दहाई है तो चार दहाई बढ़ा हुआ कि पाँच तो इसलिए कौन सा नंबर बढ़ा होगा कौन सी संक्या बढ़ी होगी पाँच ठीक है चलिए रखे ये क्या चीज़ है कैसा है घर ये क्या चीज़ है नहीं ये है क्या चीज़ पहले तो ये बताईए क्या है घर कौन सा घर इसमें से बढ़ा है वो वाला है तो हम ये वाला चिन लगा दे नाई क्यों जिदर बढ़ा होगा उदर क्या होगा चिन का मूँ खुला रहेगा जिदर बड़ी चीज़ होगी उदर हम चेन का मूँ बड़ा चेन लगाएंगे जल्दी आईए सबको मिलेगा बिटा चांस ये क्या चीज़ है किस रंगा होता है पेर कौन सा पेर इसमें बड़ा है कौन सा बड़ा है चलो चेन लगाओ कौन सा बड़ा है बाते नई यहाँ पे कितने कितने सेव है यहाँ पे और वहाँ पे मुस्कान यहाँ कौन सा चिन लगाएंगे बराबर का क्यों क्यों लगाएंगे बराबर का चिन क्योंकि इधर भी दो हैं और उधर भी दो हैं इसलिए हम जब कोई चीजे दो चीज बराबर होती है या कोई संखिया बराबर होती है तो हम यह वाला चिन लगाते हैं ठीक है? सबको समझ आयो? या कांगी